मित्रो आजे आपने जोईये छे समूदाई शूर्थ वच्ची समूदाई शूर्थ वच्ची ने आपने एची नो डर्मेटा तरीके पन उडखाविये छे अथ्वा सूर्थ चर्मी तरीके उडखाई छे आ समूदाई शूर्थ वच्ची नो डर्मेटा आपने लईये छे यू केरियोटा कारान के बद्धाज प्राणियों यू केरियोटिक एटलेके सु कोश्चेंद्रिय संवरश्चना दरावे छे तेमज आ प्राणियों मा पटल में अंगिकाव आवेली होवा थी तेम ने यू केरियोटा मा मुकवमा आवे छे उपसमूदाय अथ्वास्वारी उपस्रूष्टी तरीखे आपने लईये छे स्रूष्टी यू केरियोटा उपस्रूष्टी आपने लईये छे यू मेटा जुवा बहु कोशिय पेशी धारी प्राणियों स्रम विबाजन सुविक्सित कक्षानू धरावे माटे तेमने यू मेटा जुवामा मुखवामा आवे समुदाई लईये छे शूल त्वची समुदाई आ प्राणियों पोताना शरीड पर शूल अथ्वा द्रडावनी रचना केल्शियम कार्बोनेट रिलेके केलकेरियस प्रकारनी धरावले छे माटे तेने आपने शूल त्वची समुदाई तरीखे उलखाविये छे मेत्रो अहीं आपने उदारणोंने पन साथे त्यानमा राखी शू उदारणोंनी अंदर आपने बे प्रकारना शब्दो वप्राई छे एक प्रादेशिक सब्दो अने बीजाजे छे तेमना माटे वप्राता तेवा वैग्नानिक नाम अथ्वा हुलाम्ना नाम तरीखे पन आपने जूईये छे तारा माचली जेने स्टार फीस तरीखे उलखवा मावे छे आमाचली नूँ वैग्नानिक नाम जेमा एस्टे रियास तरीखे उलखाई छे एले वैग्नानिक नाम प्रजाती तेनू थसे एस्टे रियासिस अथ्वा एस्टे रियास सागर गोटा बीजु एक प्राणी छे जेने आपने सियाचिन सी अर्चिन तरीखे उलखवा मावे छे तेनू वैग्नानिक नाम छे एचिनस अथ्वा एचिनस तरीखे उलखवा मावे छे प्रजाती एचिनस छे समुद्र कमड जेने आपने सी लीली तरीखे पन उलखवा मावे छे जेनू वैग्नानिक नाम छे एंटेडोन त्यार बाद छे समुद्र काकडे समुद्र काकडे जेने सी कुकुम्बर तरीखे उलखवा मावे छे जेनी प्रजाती कुकु मेरी ना छे अने बरड तारा जेने ब्रिटल स्टार तरीखे उलखवा मावे छे जेनू वैग्नानिक नाम छे ओफियो रा आज एछे ए उदारणों नी बात आपने करी जो वर्गी गरां पूछाए छे तो आपने आरीते लखिये छे गणी वकत वैग्नानिक नाम अथवा तो प्राणी ना नाम उपर्थी प्राणी समुदाईना लक्षणों पूछवा मावे छे तो मित्र एने आपने खास द्यां दाखीने लखवा जोईए तो सवथी पैला आपने जोईए छे शूल्थ वच्चे शमुदाईना प्राणीों नूँ पैलू लक्षण जैने आपने कहिए वस्वाट अथवा निवास था आ प्राणियों नो वस्वाट अथवा निवास तो आ प्राणियों मूटे बागे दरियाई प्राणियों छे एले दरिया ना पानीमा अथवा दरियानी रेतीमा निवास करता प्राणियों तरीखे उडखा से वड़े अमुग प्राणी एकाकी स्वरूपे जोवा मले अमुग प्राणी वसाहती स्वरूपे होई छे तेक शार युकत पाणी मां सरवल ताथी वस्वाट करी शकता तेवा प्राणी हो छे हवे तेमनी शरी रचनानी बात करिये तो शरी रचना अथ्वा देह रचनानी अंदर जोवा मलता वागों मां आपने जोईशो के आ प्राणी नी अंदर जोवा मलती शरी रचना शरीर नी फरते केल्शियम कार्बोनेट अथ्वा केलकेरियस नूम कवच आवेलू होई छे कवच आवेलू होई छे तेमज तेना पर शुड़ोनी रचना धरावे छे अथ्वा द्रडावोनी रचना धरावे छे आवी रचना ने अस्थीकावो पन कहे छे प्राणियोनू शरीर नाजुक होई छे नाजुक शरीर दरावता प्राणियों छे पुक्त अवस्थाए अरिया सम्मीती धरावता प्राणियों परन्तु ते बात आपने सम्मीती नी अंदर करीशू हवे कंकालनी बात करिये तो आ प्राणियों मा बे प्रकारना कंकाल जुआ मले बाहियक अंकाल जे आवेलू छे ते केल्शं कार्बोनेट युक्त केरियस कवचनी रचना धरावे छे आने तेना पर शुडोनी रचना धरावे छे वडि आ प्राणियों मा अंतक अंकाल तरीके आवेली रचना जे केल्शियम कार्बोनेट नी बनेली चाक तक्तियों नी रचना धरावे छे चाक तक्तियों धरावे जे ने अस्थिकावो तरीके पन उलखाई छे अस्थिकावो पन कहे छे हवे त्यार बाद आ प्राणियों नी अंदर जोवा मलती स्तरिया आयोजन नी रचना जो प्राणी देकोश्ती होय तो हम्मेशा स्तरिया आयोजन मोटे भागे अंग तंत्रा में रचना स्वरूपे जोवा मले एटले अंग तंत्रा में आयोजन नी रचना दरावे छे वडि आ प्राणियों नी सम्मिती एटले के सम्रचना ते बन्ने रिते अलग अलग जोवा मले छे डिम्बा वस्थाए तेव द्वी पार्स्वस्त सम्मिती धरावे छे परंतु पुक्त अवस्थाए अथ्वा पुक्त अवस्थाए तेव पंच अरिय सम्मिती धरावे छे डाखला तरीके समुद्रतार अमा पांच मुखस्तो अवेला छे माटे तेनी सम्मिती पंच अरिय सम्मिती तरीके ओड़कवा मा आवसे खंडतानी द्रश्टिय वाद करिये तो आ प्राणियों अमुक जे आवेला छे ते असम मिती अथ्वा असम खंडीय रचना धरावता खोई छे अमुक प्राणियों खंड मैं रचना धरावनारा जुवा मले छे बन्ने प्रकार नी रचना तेनी अंदर गुठवाएली जुवा मले छे गर्बस्तर नी वाद करिये छे तो द्यगर्ष्टी रचना धरावता प्राणियों मां हम्मेशा बाहिया मद्यय औने अंत गर्बस्तर नों विकास सहलो होए मांटे तेने त्री गर्बस्तर ये प्राणियों तरीखे ओळक्वामा आवसे। जोवा मलतो नथी आथी आवा प्राणियोंने अ मेरू दंडी प्राणियों तरेखे ओलखवामा आवसे अ मेरू दंडी प्राणियों मा आ छेलो समूधाय आपने कई सक्ये अ मेरू दंडी प्राणियों पछी आपने विजो एकम छे पाचन तंत्र पाचन तंत्रनी रचनानी वाद करिये तो आ प्राणियों मा सरण निर्म्ल अथवा अशक्त प्रकार्नों अशक्त के निर्बळ अहीं पाचन तंत्र जो आमण अने पाचननी क्रिया दर्षाव माटे अहीं उप्योगी तंत्र जे आवेलू छे तेने जल परिवहन तंत्र तरीके उडखाई छे इढ़ले के पाणीना प्रवानी मदधि पोषक द्रव्यों मुखद्वार मार्फते प्रवेशे छे औने अपाचित पदार्थो और पाचित पदार्थो चाक तक्तियों द्वारा अलग थई और तेना द्वारा ते अलगी करण पामेला जोवा मढ़े छे रने उस्सर्ग द्रव्यानों स्राव अथ्वातो निकाल पण आज रिते दर्शावामा आवे छे वड़ी अहीं जे आ प्राणियों दरियाई प्राणियों होवा थी परिवन तंत्रनी रचनापन एवीज रिते जोवा मले बंद प्रकारनों परिवहन तंत्र खरू परंतु ते निर्बल छे जे जल परिवहन तंत्र द्वारा संचालित छे एडले के पाणिना प्रवान अनुलक्षी ने ते आ क्रिया दर्शावे छे अवे मित्रों एना थी आगल वात करिये परिवहन तंत्र पछीनी वात एडले के अहीं आपने वात करिशू स्वसन तंत्रनी तो स्वसन्नी क्रिया दर्शाव माटे आ प्राणियों फरिथी जल परिवहन तंत्रनों उप्योग दर्शावे छे स्वसन्नी क्रिया दर्शाव माटे स्वसन तंत्रनी रचना छे पाइमा अग्लेला द्राव्य ओक्सिजन नों उप्योग तेवो स्वसन नी प्रक्रिया माटे करे छे जल परिवहन तंत्र द्वारा द्राव्य ओक्सिजन नों उप्योग थाई छे उप्योग करे आज एक्रिया जेचे जारक स्वसन स्वरूपे जोवा मलेचे कोई विश्विष्ट स्वसन अंगोनी रचना जोवा मलती नथी तेविज रिते उस्सर्जन अंगनी रचना उस्सर्जन नी क्रिया जेचे ए दर्शावा माटे अहीं जल परिवहन तंत्र मुख्या छे जल परिवहन तंत्र द्वारा उस्सर्जन दर्शावाई छे उस्सर्जन थाय आ क्रिया दर्शावा माटे आंत्रो सर्गी उस्सर्जन त प्रजन नी क्रिया दर्शावा माटे नी वात आ प्राणियों एक लिंगी छे लेके नर ने मादा प्राणियों बिन्नन पामेला होई छे जेथी बाहियाने आंत्रिक लिंग बेद धरावे ते थी ते प्राणियों अलग अलग रेता होवा थी तेने द्वी गुरुही प्राणियों तरिके ओडखवा माँ आवे वड़े आ प्राणियों अंड प्रसवी प्राणियों छे एडले के इंडानों प्रसव दर्शावे छे हवे तेना थी आगलवदीने वाद करिये तो फलन्नी क्रिया आ प्राणियों मा फलन्नी क्रिया पाणी मा दर्शावाएचे एडले के बाहिय फलन्नी क्रिया दर्शावे बाहिय गर्ब विकास दर्शावेचे अने अंड प्रसवी प्राणियों होवा थी पाणी माज फलनी क्रिया अने गर्ब विकास नी क्रिया जोवा मढे वडे डिम्ब अने विकास नी वाद करिये तो आ प्राणियों डिम्ब अने विकास नी बन्ने नी क्रिया दर्शावे छे एड़ले के डिम्बा अवस्था आवेली होय जारे प्राणी पोताना गर्ब विकास मा पुक्त प्राणी जेवा लक्षनों धारन न करीत शके त्यारे डिम्बा अवस्था जेवी अवस्था माथी पसार थाए माटे तेमनों विकास परोक्ष विकास दर्शावामा आवे एडले के रुपान तरणनी क्रिया दर्शावे छे वडे प्राणियों नी अंदर पोषन पद्धती एडले के पोषन नी क्रिया आ प्राणियों विशम पोषी छे बद्दाज प्राणियों विशं पोषी स्वरूपे जोवा मळे, तेवो गीट भख्षी स्वरूपे होईजए, कीट कोनु बख्षन करे, और सुख्ष्म किट कोनु बख्षन करता हवाँ थी सुख्ष्म भख्षी प्राणियों तरिखे उडखास है प्रचलनी क्रिया दर्शा माटे अहीं मुखस्तो नी रचना उप्योगी बने छे उदर प्रदेशे एक जोड नाली पगो नी रचना आवेली होई छे जे वाता शयो स्वरूपे होई छे जे तरवा माटे उप्योगी छे वडि मुखस्तो द्वारा प्रचलनी क्षमता धरावे छे हवे आ प्राणियोनी अंदर जोवा मलतु चेता तंत्र चेता तंत्रनी रचना विकास पामेली जोवा मले जेमा चेता कंदो चेता कडी अने चेता रच्चू जे बेवडी अने नकर होई द्वारा अहीं चेता करण थाई छे विश्ष्ष्ट रचनाओनी वात करिये तो अहीं जे आवेली विश्ष्ष्ट तानी अंदर पहलू लक्षन आपड़े के ये के आ समुदाईना प्राणियों बद्दाज दरियाई प्राणियों चे बिजू लक्षन के शरील पर शरील अथवा त्वच्या पर शुडो नी रचना धरावे छे शुडो धरावे माटे तेने शुड त्वची अथवा शुड चर्मी तरीखे उडखाई छे माटे तेमने एची नो डर्मेटा तरीखे उडखवा मावे एची नो एटले के शुड नी रचना डर्मेटा एटले तवा ची ये रचना तवा आज एचे एमनों मुख्य लक्षन चे पंच अरिय सम्मिती धरावता प्राण जे पुक्त अवस्थाए जो आम मळे वडे मुख्य तंत्र स्वरूपे आवेलू तंत्र जेने जल वाहक तंत्र अथवा जल परिवन तंत्र तरीखे उडखाई छे आ तेनी मुख्य विशिष्ट ता छे उदारणों नी वात आपने अगव करी जुकेला छे तो मित्र आज हतो ए शूर्त वची समुदाईना प्राण योनी वात आपने करी हवे त्यार बाद एक समुदाई एवो छे के जेने आपने अत्यार सुदी अमेरुद प्राणियों मा गंता हता आने हवे एने आपने गणिये छे ते मेरुदंडी समुदाई आने अमेरुदंडी समुदाई नी वच्चे मुक्वामा आवे छे सवथी पहला सामी मेरुदंडी ने मेरुदंड ना उप समुदाई तरिके मानवामा आवतो हतो त्यार बाद तेने अलग करी अ मेरुदंडी मा मुखवा मा आवे आ समूदाइना प्राणियों एटले के सामी मेरुदंडी जैने हेमी कौर्डरेटा तरीखे उडखवा मा आवे छे हेमी कोटरेटा अथ्वा तो सामी मेरु दंडि अथ्वा आदी मेरु दंडि तरीखे पन उडखावी शकाए आ समुदाइना प्राणियों मां अंग तंत्रम्मै आयोजन जुवा मले छे अंग तंत्रमे आयोजन आवेलु होय छे क्रुमी जेवा दर्याई प्राणियों छे एडले के तेवो ने दर्याई प्राणियों ना विपाग मा आपने मुकी शकी अने ते सवती नानू जूत छे एडले नान जूत मा अथवा नानू जूत दरावे छे एम आपने कई शकी बिजु के आ प्राणियों द्वी पास्वस्त सम्मीती धरावे छे यहले के तेमने प्रुष्ट मत्य रेखा आये थी बे सरका बागमा विबाजन करी शकाई छे वड़ी तेओ त्री गर्बस्तरी छे तेमल देकोष्ट धरावता प्राणियों छे यहले के त्री गर्बस्तरी देकोष्टी प्राणियों तरीके ओड़खा से वड़ी आ प्राणियों नी शरीर रचना नडाकार होई छे ग्रीवा प्रदेशे अथवातो अग्र भागे सुन्डनी रचना धरावे छे वड़ी आ प्राणियों नी शरीर रचना मा जो आपने गणिये तो सौथी अग्र भाजवी आवेली सुन्डनी रचना त्यार बाद आवेली ग्रीवा प्रदेश पछी आवेलो धड़ प्रदेश वगेरे जोवा मड़े छे परिवन तंत्र नी रचना आ प्राणियों नी अंदर ते खुल्ला प्रकार नूं परिवन तंत्र धरावे छे वड़े स्वसन्नी क्रिया दर्शाव माटे ते ओ जालरो नी रचना धरावे छे जालरो त्वारा जारक स्वसन्नी प्रक्रिया करी शके छे सुन्ड ग्रंती जे आवेली छे ते सुन्ड ग्रंती अहीं उस्सर जननू कारिय दर्शावे छे एक लिंगी प्राणियों छे लिंग बेद दरावे छे माटे तेवो द्वी गुरुही प्राणियों तरीखे उडखा से वड़ी फलनी क्रिया दर्शावे छे जे अहीं बाहिया फलन स्वरूपे जुवा मड़े छे अने विकासनी प्रक्रिया परोक्ष स्वरूपे दर्शावे छे माटे डिम्बनी रचना धरावे डिम्बा वस्था धरावता प्राणियों छे हवे आ प्राणियों नी अंदर आपने समावेश करियेचे उदारन तरीके जेमा एक प्राणी चे बालानों गलोसस तरीके उलखायेचे बिजू जे प्राणी आवे रूछे तेने सेक्के रू गलोसस तरीके उलखायेचे सेको ग्लोसस तरीखे उलखातू प्राणी छे तो आबे प्राणियों सामी मेरुदंडी मा आवे लेके हवे आपने अ मेरुदंडी समुदाई ना बदा समुदाईों पुरा करे अ मेरुदंडी समुदाई नी श्वरुवा थई आपना माटे छिद्र काई समुदाई थी समुदाई सुत्रक्रोमी, त्यार बाद आवेलो समुदाई नुपूरक आने एना पछीनो समुदाई सवथी मोटो समुदाई संधीपात, विजा नमबरनों मोटो समुदाई मुरोदु काए आपने लिदो आने आजे आपने जे समुदाई लिदेलो छे ते शूल त्वची समुदाई आवे आने त्यार बाज सामी मेरुदंडी एने आदी मेरुदंडी तरीके पन उडखाई छे एटले अहीं सुदीना बद्धाज आ समूदायों छिद्रकाई थी मांडी आने सामी मेरुदंडी सुदीना बद्धाज समूदायों ने अमेरुदंडी प्राणियों तरीके उडखा से अवे आगल जता आपने मेरुदंडी समूदाय वीशेनी वाद करीश